Hi everyone, a very good evening to all of you and you all are most welcome. Welcome to Literature Lovers with AKSRajveer, your favorite educator. By the way guys, आज आपने क्लास का जो मैं जो आपको पढ़ाने जा रहा हूं वो आपने देखा ही होगा। मैं आपके लिए कवर करूंगा The Waste Land को, और Waste Land में गाइस मैं वो पॉइंट्स आपको पढ़ाने वाला हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब ये समझिए कि अगर आप आज मेरे साथ वन आवर कंटिन्यूअसली अगर वन आवर्स के लिए रहे तो आप समझ लीजिए कि Waste Land आपका कंप्लीट हो गया। ये तो पहली बात है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात दोस्तों मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि इस क्लास से मतलब जब पढ़ लेंगे आप Waste Land को, क्योंकि मैं सारे एग्जाम पॉइंट्स ही कवर करूंगा। After going through this particular part, believe me guys कि अगर Waste Land से कोई क्वेश्चन आएगा तो मे बी मुश्किल से बाहर जाए। ये गाइस जो क्लास है ये UP PGT स्टूडेंट्स के लिए और lt grade स्टूडेंट्स के लिए, UGC NET SET exam या फिर किसी अदर स्टेट में जहां पर T.S. Eliot प्रेस्क्राइब्ड हो, उन सभी के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। वन बाय वन गाइस हम शुरू करेंगे। सबसे पहले दोस्तों मैं आपके साथ एक छोटी सी बात करूंगा, और छोटी सी बात मेरी ये है कि दोस्तों जब हम बात करते हैं ना The Waste Land की, The Waste Land की जब भी हम बात करते हैं तो एक माइंड में हमारे बात आती है। मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड लूंगा गाइस। Waste Land T.S. Eliot का वर्क है, W A S T E Waste Land, और अगर आप इसको बोले The Waste Land, और आई कब थी गाइस 1922 में, ओके। और इसे लिखा था T.S. Eliot ने। पोयम London लाइफ पर बेस्ड है, डिफरेंट सिटीज को यहां पर बैकग्राउंड में लिया गया है। इस पर्टिकुलर वर्क में डिफरेंट सिटीज को बैकग्राउंड में लिया गया है। मॉडर्निस्ट पोयम है, वर्ल्ड वॉर कंडीशन आपको शो करेगी गाइस। और, और अगर मैं इंपॉर्टेंट बात करूं इस पर्टिकुलर पोयम में तो सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ये हैं कि ये पोयम हाईली इल्यूसिव है, बहुत सारे इल्यूजन है guys. What I mean, what I mean guys कि मैं कह रहा हूं इल्यूजन्स है। Illusions means references, highly referential है। यस, मॉडर्न एज की most important poem and highly elusive guys. तो आप कह सकते हैं रेफरेंसेस बहुत सारे हैं, रेफरेंसेस बहुत सारे हैं इस पर्टिकुलर पोएम में गाइस। मॉडर्न वर्ल्ड को शो करती है guys. Yes, decay in spirituality, ये पोएम आपको डिके भी शो करती है इन स्पिरिचुअलिटी गाइस। स्पिरिचुअलिटी कुछ ऐसी थीम्स के साथ आपकी ये पोएम चलने वाली है। बाय द वे ये छोटा सा बैकग्राउंड था 1922 T.S. Eliot, Thomas Stearns Eliot, और बाकी की जो इंफॉर्मेशन है वो मैं आपको वन लाइनर्स के through one by one guys लेकर चलूंगा, और आज आपको बहुत ही बढ़िया इंफॉर्मेशन मिलने वाली है।
By the way guys, ये जो सोर्स है इस कंटेंट का मैंने आ, कई वेबसाइट्स को देखा है और फिर उसके बाद मैंने ये कंटेंट कलेक्ट किया है। जैसे गाइज एक चीज है आपको Waste Land में जो देखने को मिलती है, ये आपको दोस्तों देखने को मिलता है ये पार्ट Waste Land में, ये वाला part. So guys you know oh that Shakespearean song, it's so elegant so intelligent. ये जो दोस्तों लाइंस है ना, जैसे ही आप ये फोर टाइम ओ को देखिएगा, ये फोर टाइम ओ को, क्योंकि गाइज Waste Land में फाइव पार्ट्स हैं। How many parts are there? Five parts are there. So इसमें से है एक Burialof the dead, दूसरा है गाइज Game Of Chess, तीसरा है Fire Sermon और चौथा है DeathBy Water, and then पांचवा है What the thunder Said guys, What the thunder Said. कुल मिलाकर के ये दोस्तों आपके पांच पार्ट हैं। इन पांच पार्ट्स में से सेकंड पार्ट से गाइज ये लाइंस हैं। Yes, oh that Shakespearean rag, it's so elegant so intelligent. ये Game Of Chess में गाइज आपको मिलने वाला है Waste Land के। और Game Of Chess जो है ना, ये Thomas Middleton guys, Thomas Middleton, last तक बने रहिएगा और अगर आप लास्ट तक स्टे ट्यून रहेंगे Waste Land के सारे क्वेश्चन आप लर्न कर लेंगे, ठीक है। M I double D L E Thomas Middleton, Thomas Middleton का गाइस अगर देखा जाए तो रोल है इन लाइंस में, ठीक है ना। Yes, now guys see the next one point. एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है, कितने सारे वर्क्स हैं गाइस जिनको Waste Land में reference as a reference use किया है T.S. Eliot ने guys. So a number of works are there, definitely आप कह सकते हैं guys a number of works are there जो हाईली रेफरेंशियल हैं गाइस, किसमें? एलियट के वर्क में, T.S. Eliot के। And among these works well known works जैसे ओलिवर गोल्डस्मिथ का Vicar of Wakefield, Oliver Goldsmith Vicar of Wakefield. Spanish tragedy, Spanish tragedy किसका है गाइस? तो अगर स्पेनिश ट्रेजेडी की मैं बात करूं तो ये है किड का, थॉमस किड। देन इसके बाद गाइस स्पेंसर का प्रोथलामियन, जुग जुग करके एक सॉन्ग है इसमें, J U G J U G, yes, so वो स्पेंसर से आता है, yes, Prothalamion. Please do remember guys, ये सारे एग्जाम पॉइंट है, अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं आप लर्न कर लीजिए। चासर का guys prologue to the Canterbury Tales, कहां पर? बिगिनिंग में।
April is the cruellest month. और जो आपके चासर हैं in Canterbury Tales in the beginning, जो चासर की कैंटरबरी टेल है बिगिनिंग में ही इन्होंने क्या पुट किया है, यू नो गाइस, आपको पता है क्या पुट किया है? April is the month of what? Mellow fruitful, you know guys, no, April is the month of pilgrimage. Mellow fruitfulness वो तो कीट्स ने कहा है। यस, सो गाइस चासर ने अप्रैल मंथ को पिलग्रिमेज का मंथ माना है, लेकिन एलियट ने क्या कहा? Cruellest month, April is the cruellest month. एक बार लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग सेशन होगा आपके लिए। बॉल्डेयर की गाइस एक पोएम है जिसका नाम है seven old man. You can see the reference of this particular poem, Baudelaire the seven old man. Shakespeare के एंटनी एंड क्लियोपैट्रा को, है ना, Queen Dido of Carthage, Queen Dido और, uh, you know guys Dido queen of Carthage एक वर्क है क्रिस्टोफर मार्लोव का। So guys yes, Queen Dido, इसका भी रेफरेंस है। मिल्टन के गाइस पैराडाइज लॉस्ट का भी आपको इसमें रेफरेंस मिलने वाला है। Yes, Milton's Paradise Lost, Ovid Metamorphosis, Milton के Paradise Lost book number fourth guys, book number fourth, you can see the reference in the Waste Land. आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। शेक्सपियर गाइस हैमलेट से, so Shakespeare Hamlet, Antony and Cleopatra, दो वर्क तो गाइस हो ही गए एटलीस्ट, है ना। यस, दांते इन्फर्नो, दांते के गाइस इन्फर्नो को Divine Comedy, and Divine Comedy में पार्ट है, there is a part that is known as Inferno, Divine Comedy. और अगर इसका नाम वैसे लिया जाए सो डिवाइन कॉमेडिया आप बोल सकते हैं, ठीक है, डिवाइन कॉमेडिया इसे बोला जाता है, ठीक है। यस, शेक्सपियर्स प्ले कैरियोलेनस, शेक्सपियर के एक और प्ले की मैं बात कर सकता हूं, कैरियोलेनस गाइस, इसको भी यहां पर रेफरेंस में पुट किया गया है गाइस, ठीक है। बाय द वे आप ये देखते हैं कि जो टी एस एलियट का the waste land है, ये बहुत ही गाइस आप ऐसे कह सकते हैं कि, हाईली, uh, बस समझ लीजिए गाइस रेफरेंशियल वर्क है, तो जिसमें से आप देखते हैं ना कई सारे रिलीजन की भी बात करते हैं, it may be Christianity, Hinduism और एनी अदर रिलीजन गाइस, तो इसकी भी बात करते हैं, ठीक है ना। यस, एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, the waste land, the waste land by T S Eliot. तो इस पोएम का एक और नाम था, डिफरेंट नाम guys, the name was he do the polish in different vices, he do the polish in different vices. ये गाइस वेस्टलैंड का पहले का नाम था, बिफोर पब्लिकेशन, जिसे हम बोलते हैं वर्किंग टाइटल।
और ये गाइस आया कहां से था? From where it was derived, ये चार्ल्स डिकेंस से। एंड चार्ल्स डिकेंस का वर्क है our mutual friend. Must remember guys, our mutual friend, the title of Wasteland, and this was you know guys first working title. अगर आपसे कोई पूछ ले which one was the first working title of the Wasteland, then answer is he do polish in different voices guys. अच्छा, एक चीज आप मुझे और बताएंगे प्लीज, आप जानते होंगे कि इनके एक बहुत ही अच्छे पॉलिटिकल गुरु भी थे, poetic guru, not political guys, poetic guru. And who was he? So poetic guru guys थे पाउंड आपके, I mean Ezra Pound, Ezra Pound है ना, yes. And this particular work, I mean the Waste Land, the Waste Land, so it was basically shortened by whom? क्योंकि कहा जाता है गाइस ये बहुत ज्यादा पोएम बड़ी थी, सो इसे एडिट और शॉर्ट करने का काम किसने किया था? Edit plus short. So who did it? Answer है गाइस आपके लिए एजरा पाउंड। और एजरा पाउंड के लिए एक नाम भी है, शॉर्ट। शॉर्ट करने का और एडिट करने का काम किसने किया था? Ezra Pound, also known as Il Miglior Fabbro, जिसका मतलब है बेटर क्राफ्टमैन, बेटर क्राफ्टमैन। लेकिन एक चीज और भी याद रखिएगा, ये एलियट ने एजरा पाउंड को क्या कहा? Better craftsman. Must remember guys, Ezra Pound ने भी, एजरा पाउंड ने भी एलियट को एक नाम दिया था, and that is old and P O double S U M, old possum, ठीक है। मस्ट रिमेंबर ऑलवेज गाइस, किसी भी एग्जाम को आप देने जा रहे हो याद रखिएगा गाइस, ठीक है, always please. So this one old possum कई बार गाइस आ जाता है ये। There is also a poem by Eliot and this was the name Ezra Pound ने एलियट को दिया और एलियट ने पाउंड को दिया था name Il Miglior Fabbro. Even the poem The Waste Land is dedicated to Ezra Pound. Got it ना गाइस? डेडिकेशन भी जो है एजरा पाउंड के लिए ही है। एक और इंटरेस्टिंग गाइस पार्ट मैं आपको बता दूं कि आ, ये जो गाइस आपकी The Waste Land है, इसमें बहुत सारी चीजें चेंज की गई थी। The final version, so a number of you know guys facts and other points so that were changed. तो अब यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा बेसिकली गाइस जो इसका ओरिजिनली जो हमारे पास अभी अवेलेबल है Wasteland, in the Waste Land you can see in the beginning There are a few lines guys, ये कुछ लाइंस आपको मिलती हैं before the beginning of the main poem, यानी कि मेन पोएम के शुरू होने से पहले। गॉट इट? मेन पोएम के शुरू होने से पहले। और मेन पोएम के शुरू होने से पहले जो लाइन आपको मिलती है वो कहां से ली गई है guys? Satyricon of Petronius, Satyricon of Petronius. लेकिन कहते हैं कि जब इसे एडिट किया गया था, एजरा पाउंड ने एडिट किया, मैंने बताया आपको। So at that time guys, इसके पहले where were the original first intended epigraph that Eliot had chosen for the poem from? तो ये guys Heart of Darkness, Joseph Conrad के हार्ट ऑफ डार्कनेस से लिया गया था पहले। बट लेटर ऑन जब एजरा पाउंड ने इसे एडिट किया, पाउंड ने, सो then इसका जो गाइज इपीग्राफ है, इपीग्राफ ये जो वर्ड यूज किया है इपीग्राफ, इपीग्राफ मींस गाइज कि जो बिगिनिंग में कुछ लाइंस कोट की जाती हैं, so that were from Satyricon Petronius, ठीक है, सैट्रिकन पेट्रोनियस। अब आप पूछेंगे गाइज सैट्रिकन पेट्रोनिकल से, पेट्रोनियस से क्या थी गाइज? सो वो सिबिल के बारे में थी, S Y B L, Sybil, okay, Sibyl. So hanging on a bough of tree, एक ट्री था, ट्री की एक ब्रांच थी, उसमें गाइज ये सिबिल हैंग कर रही थी और एक बॉय ने पूछा what do you want, she said I want to die. उसका मतलब ये है बिगिनिंग में ही आपको मिलेगा, प्लीज अगर आप चाहें so yes you can check by the way, ठीक है। तो ये इतनी चीजें हो गई। एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट है guys, and that is there are many quotations, है ना गाइज, इसमें बहुत सारे कोटेशंस हैं डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस से। So then the question is how many languages are there in the poem the wasteland. देखिए आप इस पोएम में बहुत सारी लैंग्वेजेस आपको देखने को मिलेंगी। Greek language can be seen, even Greek myths are there, as I have already told, Sibyls and all are there. So Greek language can be seen. Then guys German language, यहां पर जो कैरेक्टर हैं in the poem the wasteland, in the very first part, वो जर्मन लैंग्वेज में बात करता है। प्लीज चेक कीजिएगा, so then you will find the answer. German language में बात करता है। Italian language as a reference it has been used in the poem, Italian as well. English इसकी तो बात ही ना करें, ये तो यूज ही की गई है। Sanskrit is also there, Sanskrit words the the the, एंड then शांति शांति शांति। जैसे हम लोग जब संस्कृत मंत्रास पढ़े जाते हैं तो बोलते हैं ना आफ्टर दे, जैसे शांति शांति देवा शांति वायु शांति दिस वन, जो भी यहाँ पर ब्राह्मण होंगे तो वो लोग जो, जो लोग भी मंत्रों का उच्चारण करते हैं तो लास्ट में शांति बोला जाता है, like like that guys. By the way the poem, so ये पोएम गाइस बहुत पैसिमिज्म में, में बिगिन होती है, but ending of the poem guys वो, वो मार्वलस है। That is positive ending guys, somewhere Shanti Shanti he Shanti guys. So ये इसे आप बोल सकते हैं कि पॉजिटिव वाइब्स के साथ एंड होती है poem. The poem ends with positive vibes, isn't it guys? या इट इज। सो ये चीज आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है, यस। सो ये समझ में आ गया होगा आपको। Language like Greek, German, Italian, English and Sanskrit. Exam में आता है guys, how many languages? I am fine, how are you guys? अरे कोई हमसे भी पूछ लो भैया, और लाइक शेयर जरूर कर दिया करो। मेहनत करने का कुछ फल देते रहिए, बाकी तो गला भी बैठ जाता है। अभी मैं बाइक चला के आया ना, काफी सर्दी लग रही थी। आ, स्टूडियो मेरा दूर है घर से मेरे, तो ये वाला स्टूडियो दूर है, वो वाला स्टूडियो घर पे ही रहता है, है ना। चलिए गाइज आज आते हैं थोड़ा सा और देखिए सिटीज। देखिए कौन कौन सी सिटीज हैं guys. Yes, cities. So in the particular poem you can see the cities like Alexandria is there, Vienna is there, and Carthage is there, London is also there guys, है ना। London city, London Bridge is falling down, falling down, falling down. London city is also there, है ना। अगर रिवर की बात करें so Ganga river is also there, Ganga, Thames is also there, है ना गाइस। गंगा एंड टेम्स, आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आया था guys, and that was Ganga and guys कौन सी थी नदी, Humber, something like you know guys, there there was a river जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था UGC NET एग्जाम में। There are two rivers, isn't it guys? या सो बाय द वे ये गाइस ये किसी एंड्रयू मार्वल की मैं पोएम की बात कर रहा हूं। ये, ये गंगा और हम्बलर जो रिवर है ये एंड्रयू मार्वल की पोएम में है, इनका यहां से कोई रिलेशन नहीं है प्लीज। बहुत सारे लोग रिलेशन बना रहे होंगे, so please don't make any kind of relation. But यहां पर आप देख सकते हैं guys, like London, Carthage river, Ganga, Thames, Thames का river guys, so that is producing tar and all, जो वाटर है that is polluted, isn't it guys? Yes, that is polluted. So ये सारी चीजें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो मैं बहुत ही अच्छे से सर्च करके लाया हूं, सर्च और रिसर्च करने के बाद लेकर आया करता हूं मैं।
You know guys, in this particular poem you can see references and he derived references from where? So देखिए दो वर्क हैं guys, from two works mostly reference guys he derived. And what are these two works? तो एक बार देख लीजिएगा please. Eliot stated that his reference to certain vegetation ceremonies were influences that come from which book? So Golden Bough, guys. A study in comparative religion is a wide-ranging comparative study of mythology and religion written by Scottish anthropologist Sir James G. Frazer, James George Frazer. ऐसे लिखा जाता है इसको J G N F R A Z E R. ऐसा समझिए फ्रेजर एक गाड़ी होती ना, बाइक। मेरे पास, मेरी तो भाई फ्रेजर नहीं है, मेरी तो पल्सर एनएस है, है ना, बाकी मैं फ्रेजर की बात कर रहा हूं। सो फ्रेजर जो है गाइस, जेम्स जी फ्रेजर ने एक वर्क लिखा था जिसका नाम है the golden bough guys. Golden bough का मतलब समझते हैं? सुनहरी ब्रांच, ब्रांच मतलब शाखा, है ना, गोल्डन बो मतलब सुनहरी शाखा, ऐसा करके एक वर्क लिखा था। फ्रॉम देयर ही डिराइव्ड। एक और वर्क है गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा, and that is the work by whom. So सबसे पहले ritual to romance, interesting part है ritual to romance guys, R I T U A L, ritual to romance, another one work it is guys जिससे इन्होंने रेफरेंस लिया है। And ritual to romance, this is a work by, please किसने लिखा है इस वर्क को, और जल्दी से बताएं पहले, hurry hurry up guys all of you. अरे कोशिश कीजिए, भागने से अच्छा पढ़ लो, जिंदगी में काम आएगा। नहीं पढ़ना है तो घर में बढ़िया आराम से बैठिए, रजाई खींचिए, सो जाइए। Thanks life after ten years of love family, मैंने फैमिली से शादी हुई। Thanks a lot friend. ओह अच्छा, लव फैमिली मना ली और शादी कर ली, इति कंग्रेचुलेशन शादी करने के लिए, वाह ग्रेट। मेरे यहाँ शादी वाले कपल भी आते हैं, है ना guys. So no one is there to tell me guys, है ना, बता दीजिए भाई ये किसका है रिचुअल टू रोमांस, नहीं पता guys. Golden bough, yes, J C Weston, किसी ने लिखा है जे सी वेस्टन। अच्छा एक चीज बताइए, ईमानदारी से बताइएगा, how many of you are familiar with J C Weston? ये मेल है या फीमेल?
या फीमेल? हाँ चलिए जल्दी से गाइस, मेल और फीमेल, जे सी वेस्टन, मेल और फीमेल, मतलब मुझे जानना है और मैं आपके कमेंट चेक कर रहा हूं, प्लीज। जे सी वेस्टन, भाई मुझे भी तो जानना जरूरी है ना कि कौन है। जे सी वेस्टन, मेल और फीमेल। अरे भाई आ, आज तक समझ लीजिए मैं एक बड़े कंफ्यूजन में जी रहा था guys, and I was thinking कि जो जेसी वेस्टन है, अरे ये कहां से आ गए भाई साहब, आपको आने की जरूरत नहीं थी, अभी तो हमने आपको बुलाया नहीं था, बट आप आए क्यों? ओहो, या गाइस, जेसी वेस्टन जो है ना, जेसी वेस्टन, तो मैं आपको बता दूं कि जेसी वेस्टन फीमेल है। आज तक मैंने मेल मानता था, लेकिन आज जब मैंने और अच्छे से पढ़ा सो then मुझे पता चला कि फीमेल है भाई। मतलब मेरा जो आज तक का ज्ञान था वो यहां पर खत्म हो गया जाकर के, है ना। यस, सो जेसी वेस्टन का ritual to romance, from ritual to romance, है ना। चलिए इसके बाद अब थोड़ा सा हम आगे आएंगे और आगे भी जानने की कोशिश कर लेते हैं हम लोग, है ना। बिल्कुल वन बाय वन गाइड जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि जानना बहुत जरूरी है, इजंट इट? यस। अच्छा एक बात बताइए, who visits the typist? Typist girl को विजिट करने वाला कौन था? क्योंकि यहां पर आपने देखा था देयर इज अ गर्ल और उसका नाम है टाइपिस्ट गर्ल। सो उसको किसने विजिट किया था? द यंग मैन कार्बंकुलर। एक यंग मैन है जिसका नाम है कार्बंकुलर बेसिकली, और ये वर्क है उसका बेसिकली, है ना, और उसने विजिट किया था। And they were having sex, दोनों लोग, the young man, the young man and the typist, both of them have sex. यहीं पर गाइज आपको एक रेफरेंस मिलता है ऑफ अ फ्लावर। ये दोनों लोग सेक्स करते हैं और इनको सेक्स करते हुए देखता कौन है? Tiresias guys. Who witness the visit? So Tiresias. अब ये टायरेसियस कौन है, इसको थोड़ा सा जान लीजिए। एक ब्लाइंड प्रॉफिट है, है ना, एक ब्लाइंड प्रॉफिट है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये ब्लाइंड अगर प्रॉफिट है तो ये देख कैसे लेता है, ये भी गजब की बात है। लेकिन वेस्टलैंड में गाइस यही कहा गया है कि टायरेसियस ने इन दोनों को देखा था, दे वर हैविंग सेक्स और टायरेसियस ने देखा था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये ब्लाइंड है, तो ब्लाइंड आदमी देख कैसे सकता? और पता है टायरेसियस ब्लाइंड कैसे हुआ था, इसके पीछे भी कहानी है। You know guys how Tiresias got blind, become blind basically. तो टायरेसियस ने बड़ी कहानी की थी गाइस, वो भी उस कहानी को कभी पढ़िएगा, इंटरेस्टिंग लगेगी और मजा भी आएगा गाइस। या इडिपस रेक्स में है, एक मिथिकल कैरेक्टर है, मिथिकल कैरेक्टर है गाइस, और इसकी बॉडी में मेल और फीमेल दोनों का कॉम्बिनेशन है, मेल प्लस फीमेल दोनों बॉडी का कॉम्बिनेशन है। And Tiresias is the narrator, इस पोएम का ये नैरेटर भी है guys. Tiresias is the narrator of the waste land. Learn करने आए हैं, मजे से लर्न कीजिएगा, लाइफ टाइम याद रखने के लिए। और टायरेसियस पता है ब्लाइंड कब क्यों हुए थे? टायरेसियस ने भी गाइस एक अपनी लाइफ में कुछ काम ऐसा कर दिया था जिसकी वजह से इन्हें ब्लाइंड किया गया था। टायरेसियस ने एक डेटी को गाइस, वो नेक्ड होकर के नहा रही थी guys, naked, she was naked and bathing, और टायरेसियस ने उन्हें देख लिया था, इसीलिए उस डेटी ने टायरेसियस को ब्लाइंड बना दिया था। ठीक है, गॉट इट। इसीलिए उन्होंने इन्हें ब्लाइंड बना दिया था guys. Yes, God is bathing and he got the curse, yes, and that's why guys ये टायरेसियस ब्लाइंड हो गए थे। अब इसके बाद गाइस आगे आ जाइए, थोड़ा सा यहां पर देखेंगे, ये तो Burialof the dead आप जानते हैं, ओपनिंग सेक्शन है, है ना। The clairvoyant is named as, guys यहां पर एक देखते हैं ना, एक बहुत ही महान इंसान है और जो टैरट कार्ड पढ़ती हैं, टैरट कार्ड समझते हैं, भाग्य वाला, सब कुछ काम कहानी यही करती हैं। सो then guys उनका नाम पता है क्या है? Madam Sosostris. Madam Sosostris is the name, got it. जो टैरट कार्ड निकालते हैं और पूरी जिंदगी की कहानी बना डालते हैं। यूजीनाइड्स नाम का भी एक कैरेक्टर है, and that is a merchant, that is a merchant, Eugenides नाम का कैरेक्टर है गाइस, है ना, बिल्कुल। और इसके बाद देखिए थोड़ा सा और भी मैं आपको बता दूं कि कौन नैरेटर है, और नैरेटर को एक बड़ी वार्निंग अच्छी मिली थी, पता है कौन सी वार्निंग? जैसे आपने राजपाल यादव को देखा है, राजपाल यादव इन भूल भुलैया, और राजपाल यादव को कहा गया था कि पानी से दूर रहना, है ना, तो यहां पर भी गाइस पानी से दूर रहने वाली बात कही गई थी। The narrator is told that he should fear DeathBy Water, उसे की डेथ वाटर से हो सकती है, इसीलिए उसे इस बात से डर करके रहने की जरूरत है। In this particular poem you can see in the very very first part, जो पहला पार्ट है guys, Burialof the dead, Burialof the dead guys, है ना, बिल्कुल। यस, uh, इसके बाद अगर देखें गाइस तो यहां पर एक और बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है गाइस। या देखिए एक लेडी है who is known to be the wisest woman in Europe with a wicked pack of cards. ये कार्ड क्या है? टैरट्स हैं, टैरट्स कार्ड हैं गाइस, वही समझते हैं टैरेट कार्ड्स, टैरेट कार्ड से भाग्य को पढ़ जाना है ना guys. So this wicked lady is named as Madam Sosostris, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी बताया। Vicar of Wakefield, vicar of Wakefield मैंने ऑलरेडी बताया था, lovely women stoops to folly, तो ये विकार ऑफ वेकफील्ड से ही रेफरेंस है ये, है ना, बिल्कुल। The work is dedicated to whom, वो आपको पता है एजरा पाउंड गाइस, है ना, बिल्कुल। यहां पर एक बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है guys, what the thunder said in this particular part, you can see the beginning, what is the third who walks always beside you. तो यहां पर गाइस बेसिकली एलियट ने नोट दिया है किसका, एक एक्सप्लोरर का। Just guys explorer, yes, future prediction करने वाली थी मैडम सोसोस्ट्रिस गाइस। और हैमलेट का भी देखिए, this see guys, this is the reference from Hamlet, you can see. Good night ladies, good night sweet ladies, yes. So ये हैमलेट में है guys, got it. This is the basically allusion, direct allusion from Hamlet guys. और टायरेसियस देखिए, मैंने ऑलरेडी आपको बताया, आप मेरी क्लास पढ़ते जाइए, आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। एक ब्लाइंड थीबियन शियर है, मतलब प्रॉफिट है। अब एक इंटरेस्टिंग कहानी है इसमें जो गाइस किस पार्ट में है वो वाला देख लीजिए प्लीज। एंड दिस इंटरेस्टिंग कहानी इज, स्टोरी इज, इसमें एक मिथिकल कैरेक्टर है और सेकेंड पार्ट में, वेस्टलैंड का जो सेकेंड पार्ट है, Game Of Chess, Game Of Chess guys. So in Game Of Chess ladies हैं और लेडीज डिस्कशन करती हैं। So there is a, there is a lady that is, uh, you know guys sat on a burnished throne, एक बर्निश्ड थ्रोन पर ऐसे बैठी हुई है लेडी, है ना। और मैं आपको यहां पर गाइस एक बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट बताना चाहूंगा कि उनके बैकग्राउंड में एक पिक्चर है, and that picture is of what, ये पिक्चर है गाइस, तो ये एक मिथोलॉजिकल कैरेक्टर की है। बाय द वे इस मिथोलॉजिकल कैरेक्टर को बोला क्या जाता है, Philomel, P H I L O M E L, Philomel. ये गाइस माइथोलॉजिकल वो कैरेक्टर है फिलोमेल। और Philomel as a nightingale guys, इस पर्टिकुलर जो पिक्चर दिखाई गई है तो वहां पर एज अ नाइटिंगल है। अब ये फिलोमेल नाइटिंगल कैसे बन गई, इसकी कहानी इंटरेस्टिंग है गाइज। ये जो फिलोमेल थी, तो फिलोमेल की एक बड़ी बहन थी, उसने शादी किया था किससे, टेरियस से, T E R E U S, Tereus, है ना। लेकिन जो टीरियस था ये बहुत दुष्ट टाइप, टाइप की प्रवृत्ति का इंसान था, Tereus, T E R E U S. So इसकी जो निगाह थी वो इसकी जो इसकी वाइफ थी उसकी छोटी बहन पर, मतलब साली समझ लीजिए, अगर इंडिया में होते तो कनेक्शन बता करके बता देते सिस्टर इन लॉ।
सो जो साली थी गाइस टीरियशियस की फिलोमेल, तो इसके ऊपर गलत निगाह हो जाती है। And finally what he did, rape किया उसका एंड मल्ट, यस म्यूटिलेटेड, और उसकी जबान काट दी थी, जीभ काट दी थी। गॉट इट? मतलब ऐसे लोग पहले भी, मतलब समझ लीजिए पौराणिक समय से, क्योंकि आज तो बहुत सारी घटनाएं जब होती हैं तो हम लोगों का दिल दहल जाता है, ऐसे लोग पहले से भी पैदा थे इस दुनिया में। सो यस, इसने टीरियस ने फिलोमेल का रेप किया था एंड then फिलोमेल अपना रिवेंज लेने के लिए वो कन्वर्ट हो गई थी नाइटिंगल में कि yes I will sing the entire story and I will share the entire story with everyone, मैं सबके साथ ये शेयर करूंगी, isn't it guys? Yes. So this is what guys, आप जो देख सकते हैं बहुत ही जबरदस्त ये रेफरेंस आपको देखने को मिलता है and that is Philomel. And the lady that that sat on burnished throne, वो जो एक बड़े से सिंहासन जैसी जगह पर एक लेडी ऐसे बैठे हुई हैं, उनके बैकग्राउंड में लगा हुआ है। And in the next scene you can see there are two women talking about the three, कि एक हस्बैंड है वो आर्मी से रिटायर हुआ है, उसके दांत नहीं रह गए हैं और वो you know guys teeth and all की बात डिस्कशन चलता है लंबा सा कि why you are not trying to do the best, कि अपने ये दांत वगैरह सुधरवा लो, like this you know guys. This poem is totally associated with our life, हमारी इस मॉडर्न दुनिया से एसोसिएटेड है कि जहां पर हम ऐसी चीजें फेल, फील करते हैं गाइस। एक यहां पर नर्सरी राइम भी यूज हुई है the waste land में, and that is London Bridge is falling down, falling down, falling down. ये पोएम जो है ना गाइस, लंदन ब्रिज पोएम अपने आप में ही एक पोएम है गाइस, है ना? यस। और ये जो पोएम है ये What the thunder Said part में मिलेगी। Burial of the dead, Game of Chess and Fire Sermon, What the thunder Said, now DeathBy Water and What the thunder Said. Last part है What the thunder Said, and in the last part you can see a children rhyme guys, बहुत चिल्ड्रन राइम, बच्चों वाली राइम है। London Bridge is falling down, falling down, falling down. इस पोएम को माई फेयर लेडी के नाम से भी जाना जाता है, ये poem guys, London Bridge is falling down, falling down, falling down. ये जो Fire Sermon वाला पार्ट है guys, Burial of the dead, Game of Chess, then आता है guys Fire Sermon. Fire Sermon this one part longest part है, ये लॉन्गेस्ट इट इज लॉन्गेस्ट है। एंड अगर मैं इसकी बात करूं आपसे कि जो ये पार्ट है ना, तो ये पार्ट गाइस बुद्धिज्म से लिया गया है, क्योंकि जो महात्मा बुद्ध थे वो अपने शिष्यों को ज्ञान दिया करते थे। शेयर कर दीजिए प्रवीण।
हाँ, सो यू नो गाइज कि, um, <clears throat> यस बुद्धिज्म, और ये बुद्धिज्म फिलोसफी से ही गाइज एसोसिएटेड है। यहां पर गाइज क्वीन को भी मेंशन किया है, एलिजाबेथ फर्स्ट को। Eliot mentions Queen of England and her lover Leicester. So lover को भी और क्वीन को, क्योंकि गाइज एलिजाबेथ जो फर्स्ट थी तो एलिजाबेथ फर्स्ट को वर्जिन क्वीन माना जाता था गाइज, वर्जिन क्वीन। अब वर्जिन क्वीन क्यों माना जाता था? क्योंकि इन्होंने शादी नहीं की थी, है ना, शादी नहीं की थी। और शादी का वैसे बेसिकली इनको प्रपोजल आया था, but you know guys that was converted into Spanish Armada. Spain ने अटैक भी किया था क्योंकि शादी का जो प्रपोजल था एलिजाबेथ फर्स्ट ने रिजेक्ट कर दिया था। So in the part the Fire Sermon, यहां पर क्वीन एलिजाबेथ और उनके लवर, उनके एक लवर थे लेसेस्टर, इन दोनों का जिक्र भी मिलता है बिल्कुल गाइस, है ना। ओके गाइज, और इसके बाद <clears throat> क्लासिकल एल्यूजन बहुत सारे guys, fair ladies, and let me check guys, इसके बाद भी और मेरे पास कुछ पॉइंट होंगे। 100% गाइस पॉइंट है, क्यों नहीं है। Opening lines of the wasteland, so you know guys the Burialof the dead, ये तो मैंने आपको शायद डिस्कस कर दिया है। आगे थोड़ा सा ये थोड़ा सा और पार्ट है और बहुत अच्छे पार्ट गाइस, यू नो ये कॉपी है लेकिन अच्छा पार्ट है, एक जगह से मिला था बाय द वे, है ना। The poem first appears in the quarterly magazine, The Criterion. So दो गाइस मैगजीन्स थी, there were two magazines, और जिसमें से एक मैगजीन थी द क्राइटेरियन और दूसरी एक और मैगजीन थी गाइस, कौन सी? The Criterion and the Dial. The Dial US and the Criterion UK. ये पोएम ऐसे पब्लिश हुई थी यूएस एंड यूके में, ठीक है, अक्टूबर एंड नवंबर, और कुछ नहीं है इसमें, अक्टूबर और नवंबर मंथ में पब्लिश हुई। गंगेज रिवर है guys, and Phlebas was so drowned in the sea, यहां पर एक कैरेक्टर फ्लेबस का जिक्र है, and he was drowned in the sea क्योंकि वो एक Phoenician sailor, as a Phoenician sailor जिसे डिपिक्ट किया गया है। फ्री वर्ड्स में गाइस ये पोएम है totally free. Do you know what does it mean? Free का क्या मतलब है गाइस? यस, फ्री का मतलब होता है जो मतलब फ्री, टोटली फ्री वर्ड्स वाला का मतलब ये होता है नो राइम, है ना, नो मीटर, ना राइम मिलेगी ना मीटर, तो दैट इज फ्री गाइस, है ना, इरेगुलर टाइप की रहती है। और एक यहां पर देखिए सॉन्ग भी है, sweet Thames run sweep softly till I and A and नहीं है guys, I and my song. So these are the lines from Epithalamion. Epithalamion किसका वर्क है गाइस? आई होप सो कि आपको पता होगा, स्पेंसर वाला। ये गाइस इंटरेस्टिंग पार्ट है, प्लीज। एक यहां पर लास्ट में आपको एक मैसेज मिलता है, मिलता है ना message? In the poem you can see at the end there is a message, और ये मैसेज बड़ा इंटरेस्टिंग है।
दा दा एंड दा, दत्त, दयाध्वम एंड दाम्यता, इसको एग्जाम में पूछा जाता है गाइस। दा दा एंड दा। बेसिकली गाइस ये जो पार्ट है ये what the thunder said में लास्ट में है। What the thunder said ये लास्ट में आपको सबसे मिलेगा। दा दा दा, शांति ही शांति ही शांति। सो दा दा दा, इसका जो मतलब है ना गाइस, तो बहुत इंटरेस्टिंग मतलब है। बाय द वे ये उपनिषद से लिया गया है, यानी कि इंडियन माइथोलॉजी या इंडियन पुराणास एंड ऑल को यहां पर रेफर किया गया है। एक दा का मतलब है दत्त, मतलब देना, गिव। दयाध्वम, दयाध्वम का मतलब होता है दया, लोगों से सिंपैथी रखना, देन सिंपैथाइज मींस। देन है दाम्यता गाइस, दाम्यता मतलब दमन कर लेना, कंट्रोल। तो देखिए दान देना यानी कि गिव, दान, दया और कंट्रोल। जैसे कहा जाता है ना, दया धर्म का मूल है, मतलब जो दया है वो धर्म का मूल माना गया है। दया धर्म का मूल है और अभिमान पाप। अगर आप में किसी चीज को लेकर के अभिमान है सो देन आप पाप कर सकते हैं। भले ही बहुत सारे लोगों को सफलता का अभिमान हो जाता है, सच में I am telling you guys, सफलता का अभिमान हो जाता है। और मेरी कहानियां बड़ी अजीब होती है। मैं बता दूं आपको, इस pgt tgt वाले एग्जाम में मुझे लगता है बहुत सिलेक्शन मैंने दिए। अब यूपी टॉपर ले, ले आए, इसके बाद भी बहुत सिलेक्शन दिए। और दो कहानियां ऐसी हैं कि जिन कहानियों को सुना करके मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे विद्यार्थियों को पढ़ाना नहीं चाहिए। अगर एक गुरु पढ़ाता है तो शायद वो अपने साथ गलत करता है। मतलब वो लोग सेलेक्ट हुए, लेकिन सेलेक्ट होने के बाद भी इतना दर्द देना और इतना मतलब जैसे होता है ना कि एक चोट दे देना। लाइफ टाइम आप कितने भी बड़े इंसान बनो ना, अपने गुरु के सामने, मतलब कहते हैं कि गुरु का सम्मान हमेशा करना चाहिए। मुझे ना गुरु मानिए, ना सम्मान दीजिए, लेकिन अपमान ना दीजिए। I am telling you guys, इस tgt pgt रिजल्ट में बहुत सफलताएं मिली, लेकिन उन सफलताओं के बीच दो लोग मुझे ऐसे मिले कि मतलब समझ लीजिए गाइस, अंदर से अंदर से जिसे बोलते हैं ना, कचोट कर चले गए। और जो उन्होंने कहा भगवान उनके लिए देखेंगे। लेकिन और हाँ, अब मतलब अब तो tgt pgt में पहले तो आईएएस पीसीएस में हुआ करता था कि लोग पैसे दे करके इंटरव्यू ले लिया करते थे कि भैया इंटरव्यू दे दो, मैंने आपकी क्लासेस से क्वालिफाई किया है। अब तो tgt pgt में भी गाइस लोग इंटरव्यू, इंटरव्यू के लिए पैसे देने लगे कि आप अच्छी रैंक लेकर के आए हैं, पैसे ले लो कुछ और क्वालिफाई वाला बता दो। Really guys I am telling you, और ये देख करके आत्मा, मतलब जब कोई आपको ये कह दे आपसे पढ़ने के बाद कि मतलब अब मैं कुछ कहना नहीं चाहूंगा, लेकिन सच मैं बता रहा हूं, वो, वो शब्द जो हैं जब भी मैं याद करता हूं थोड़ा दुखी फील करता हूं, लो फील करता हूं अपने आप को। लाइफ में सफलताएं असफलताओं का दौर तो जिंदगी में हमेशा रहता है और चल, चलता रहेगा, आगे भी चलता रहेगा, लेकिन जब भी ऐसे याद करता हूं ऐसे लगता है कि यार कैसे इंसान आ गए हैं इस दुनिया में, सच में। बस ठीक है, मैं लगा हूं अपने कर्तव्य पर, बाकी स्टूडेंट्स का कर्तव्य जो होगा वो अपना करेंगे, अपना देखेंगे। सो दत्त दयाध्वम दाम्यता, यस गाइस, ये उपनिषद से लिया गया है। और आप यहां से समझ सकते हैं ना, संस्कृत वाली जो मैं बात कर रहा था, T.S. Eliot के संस्कृत ज्ञान की बात कर रहा था। यस, संस्कृत ज्ञान, तो वही गाइस दैट इज। इसके बाद अगर आप हम देखें सो दत्त दयाध्वम दाम्यता, लास्ट में गाइस और कुछ लाइंस हैं जैसे शांति शांति शांति, उनके बारे में भी मैं बताऊंगा। और मैं आपको बता दूं ये बृहन्यक उपनिषद से है, बृहन्यक उपनिषद, सो वहां से गाइस माना जाता है कि ये ली गई है, है ना। यस, ग्रीक लीजेंड में टाइरेसियस तो वेल नोन कैरेक्टर है। ब्लाइंड कौन था? टाइरेसियस था, सभी लोग जानते हैं गाइस। दा दा दा, सो मैंने आपको बताया उपनिषद से लिया गया है गाइस। और ये देखिए द पोएम एंड्स विद शांति शांति शांति, मतलब एक पॉजिटिव नोट देकर के आपके लिए ये पोएम एंड हो जाती है। अब पूरी, पूरी पोएम में गाइस निगेटिव नोट्स भी आपको मिलने वाले हैं। यस, और <clears throat> बिल्कुल शांति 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 वाला जो पार्ट है ये है आपका you know guys ending with positive note. तो ये पोएम रियली गाइज यहां से और इंटरेस्टिंग बन जाती है। मैंने आपको बताया कि एंटोनी एंड क्लियोपैट्रा है, है ना, द स्पेनिश ट्रेजेडी, यहां सबसे बहुत सारे गाइज रेफरेंसेस आपको मिलते हैं, है ना। The chair she sat is like a burnished throne, कौन है वो लेडी जो मैं बता रहा था सेकेंड पार्ट में, देयर इज अ लेडी और उनके पीछे गाइज एक पेंटिंग है and that is of Philomel, Philomel की गाइज ये है ना। And title said to have been suggested by Miss Weston's book. देखिए ये गाइज देखिए कि जो यहां पर गाइज रिचुअल टू रोमांस वाली बात है, uh, 1922 Tiresias guys, the title is said to have been suggested. No no guys, ये टाइटल जो है रिचुअल टू रोमांस से नहीं आता। टाइटल की अगर मैं बात करूंगा कि जो टाइटल पहले वाला सजेस्ट किया गया है तो वो तो गाइज डायरेक्टली डिकेंस से था, बट हाँ रिचुअल टू रोमांस का जो यूज है गाइज वो बहुत ही, अ, इंटरेस्टिंग है। और मैंने आपको बताया ना मिस वेस्टन है, मुझे तब पता चला जब मैंने मिस वेस्टन देखा और मैंने गूगल सर्च किया तो पता चला गाइज ये टाइटल जो है गाइज जो Waste Land है बहुत सजेस्टेड यहां से नहीं है डेड लैंड को लेकर के गाइज, है ना, बिल्कुल। Uh, the river and London, public park in Munich, religious and spiritual. Okay guys, yes, see, देखिए यहां पर।
देखिए फाइव कितने पार्ट कितने गाइस Waste Land में? फाइव। बुद्धा की गाइस सरमन का यहां पर जिक्र है। You can see discussion about sermon of Buddha, Lord Buddha. DeathBy Water guys, so DeathBy Water यहां पर अगर देखें तो यहां पर फोइनिशियन की क्योंकि डेथ होती है, एक सेलर होता है उसकी डेथ होती है DeathBy Water गाइस, है ना। नैरेटर की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली T.S. Eliot माने जाते हैं, लेकिन इस पोएम में टायरेसियस को भी नैरेटर कंसीडर किया गया है। आप देखेंगे बहुत ऑथेंटिक बुक्स में तो आपको टायरेसियस मिलेगा, ठीक है ना। यस, दत्त दयाधुम दाम्यता मैंने बताया। मॉडर्न सोसाइटी में religious and spiritual barrenness, sexuality and all, क्योंकि जो सेकेंड पार्ट है ना इसका, there you can see guys sexual relations and changing changes that takes place in sexual relations, so that is important. लिल के हस्बैंड का क्या नाम है? अल्बर्ट। लिल कौन सी लेडी है गाइस जिनके दांत टूटे हुए हैं, और इनकी एक सहेली है वो सलाह देती है कि अल्बर्ट को ये सब अच्छा नहीं लगता, प्लीज अपने जो टीथ है उनको रिपेयर करवा लो सो that कि उसको भी अच्छा लगने लगे गाइस, है ना। Yes, so that is also a part of the poem the waste land guys, है ना, बिल्कुल। इसके बाद आगे आते हैं थोड़ा सा, और थोड़ा सा पार्ट हमारे पास और होगा बाय द वे गाइस, या फिर खत्म है। Yes, see this is guys, those are pearls that were his eyes. So this is allusion from where guys? The Tempest. So William Shakespeare के Tempest से भी रेफरेंस है guys. You can see Tempest, it has been also referenced here. और अगर मैं बात करूं गाइस मैडम सोसोस्ट्रिस, सो उसने क्या बताया था guys? Foretells that Tiresias will die in water. Means guys जो नैरेटर है उसके लिए कहा था, बाद में उन्होंने उसके सेलर जो था, सेलर की डेथ हुई थी गाइस, है ना। यस, टायरेसियस की बिलोंगिंग कहां से है? थेबीज से। ये गाइज तो इंटरेस्टिंग पार्ट है बाय द वे। हाँ, ये सोडा वाटर वाली बात याद रखिएगा guys. Who wash their feet in soda water? Mrs Porter and daughter. Mrs Porter और उनकी डॉटर ने सोडा वाटर से पैर धुले थे। What was their profession guys? They were working in brothel. Brothel you know guys एक प्लेस होता है जहां पर प्रोस्टिट्यूट्स एंड ऑल होती हैं। हाँ, और इसके बाद guys you, you can see guys Eliot attack sexual perversion means change in sexual relationship. Nobel prize 1948 में मिला था। और ये पोएम गाइस दत्त दयाधुम दाम्यता के साथ एंड भी होती है। So that can be seen guys in this particular poem. तो ये था गाइस हमारी पोएम का पार्ट The Waste Land वाला। बाय द वे मैंने एक कोशिश की है छोटी सी, बहुत बड़ी कोशिश नहीं की कि कोई बहुत बड़ी वाली कोशिश की होगी। सर Unacademy कैसे ज्वाइन करूं, उसमें ऑप्शन नहीं आ रहा है लैंग्वेज का और सब्जेक्ट का, प्लीज बताएं। अंकित दक्ष अच्छे से ट्राई कर लीजिए सर, जरूर आएगा।
हाँ, और अब गाइज हम बात कर लेते हैं लास्ट का टाइम है। देखिए बहुत सारे लोग प्रिपरेशन के लिए परेशान रहते हैं, तो मेरी बात सुन लीजिए आप। जिनको Unacademy ज्वाइन करना है ऐप डाउनलोड करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोड AKSRajveer ये बस लगा दीजिएगा, आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर पाएंगे। ये चाहे छोटा लिखिएगा चाहे बड़ा, आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं AKSRajveer, आप इसे ऐसे भी लिखेंगे, इस कोड को अप्लाई कीजिएगा तो आपको पेड कोर्स भी मिल सकता है अगर आपको चाहिए, और अगर आपको फ्री चाहिए तो भी ये कोड आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। या छोटा छोटा भी लिखेंगे तब भी चलेगा। और अब मैं बात करने वाला था किसके रिगार्डिंग, बहुत सारे लोग tgt, pgt एंड एलटी को लेकर परेशान हैं, है ना। सो देखिए tgt और pgt और एलटी, देखिए ये बात आप परेशान ना हो, आप तैयारी करिए, पहले ओरिजिनल टेक्स्ट पढ़िए, क्योंकि अभी यूजीसी का पेपर देखा हमने, धुआं निकल जा रहा है सबका, है ना। सो ओरिजिनल टेक्स्ट इसीलिए, क्योंकि जो हमारी पेड क्लासेस चलती हैं इसीलिए हम लोग ओरिजिनल टेक्स्ट पर अब ज्यादा फोकस करते हैं, स्टूडेंट्स को ओरिजिनल टेक्स्ट दिखाते हैं तो कम से कम थोड़ा बहुत तो याद रहता ही है, और थोड़ी बहुत चीजें हमने ऐड कर दी, याद हो जाता है, इंटरेस्टिंग बना दिया। मींस गाइस tgt pgt, देखिए इनकी तीनों की तैयारी आप लोग करें। अगर बीएड है आपका तो, अगर बीएड भी है आपका तो एक काम जरूर कीजिएगा कि आप तीनों की तैयारी कीजिए। देखिए ग्रामर आपको कॉमन मिलेगा, ग्रामर आपको कॉमन मिलेगा, है ना, हिस्ट्री आपको कॉमन मिल जाती है, और साथ में आपको हिस्ट्री के साथ साथ आपको और क्या कॉमन मिलने वाला है, तो हिस्ट्री के साथ साथ आपको कॉमन मिलेंगे टर्म्स। फिर एक और कॉमन आपको मिल जाएगा rhetoric and prosody, rhetoric and prosody guys, ये आपको कॉमन मिल जाएगा। सो अगर ये सारी चीजें कॉमन हैं तो आप तैयारी कर सकते हैं बिल्कुल। देखिए ग्रामर का जो रोल होता है, चाहे tgt हो, चाहे pgt हो, चाहे एलटी हो, मतलब अगर लिटरेचर 100 क्वेश्चंस होंगे अगर लिटरेचर के, तो आप ये मानिए कि ग्रामर के 50 क्वेश्चन हो सकते हैं, या तो कम या तो ज्यादा, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तीनों की जब आप तैयारी करते हैं तो देखिए आपको एक बेटर नॉलेज भी मिल जाता है, बेस्ट वाला नॉलेज, बेटर नॉलेज आपको मिलता है। रही बात की वैकेंसी आने पर तैयारी करेंगे, तो मेरी बात आप सुन लीजिएगा, कोई जरूरी नहीं कि वैकेंसी आने पर ही तैयारी की जाती है। आप तैयारी अपनी एडवांस में रखिए, बढ़िया पढ़िए, मन लगा करके पढ़िए, जो आपका अप्रोच हो यूनिक हो, टेक्स्ट को पढ़िए। जब टेक्स्ट ना मिले तो गूगल बाबा की मदद लीजिए, गूगल पर उस ओरिजिनल टेक्स्ट को सर्च कीजिए, गूगल बाबा को अपना गुरु मानिए। गूगल बाबा आपको वो नॉलेज दे सकते हैं, वो ज्ञान दे सकते हैं जो शायद कोई ना दे पाए आपको।
वो ज्ञान सिर्फ गूगल बाबा ही दे सकते हैं, तो इसीलिए ये जरूरी है। और हाँ अभी मतलब क्योंकि जैसे अब हम लोग पढ़ाते हैं, अगर आप विलिंग हो, आपका मन करे तो आप कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे हमारा एलटी वाला चल रहा है अभी 25090515, इस पर आप डायरेक्टली मैसेज करके आप एलटी वाला कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। चार्ज मैं आपको बता दूं 399 है, 3999 बाय द वे। हाँ, बहुत सारे लोग बोलेंगे सर इकोनॉमिकल प्रॉब्लम है, तो देखिए इकोनॉमिकल प्रॉब्लम सबके पास रहती है। ये आपका इन्वेस्टमेंट होता है, कोई वेस्ट नहीं होता मटेरियल का। मतलब जो आप पैसे खर्च करते हैं वो वेस्ट नहीं है, इन्वेस्टमेंट है। ये पहली बात। दूसरी चीज कि अगर आप बहुत इकोनॉमिकली कमजोर हैं तो फिर आप अपने, मैं क्या कर सकता हूं आपके लिए भाई, पढ़ाना अगर पड़ा मान लीजिए तो कुछ नहीं सोचेंगे कुछ आपके लिए, लेकिन रियल में होना चाहिए। देखिए अन, देखिए गलत काम करना, गुरु से कभी अपने कपट और मित्र से चोरी नहीं करनी चाहिए। मैंने सुना था ऐसा कि कहते हैं कि नहीं करना चाहिए, तो अगर आप रियल में हैं तो कुछ जरूर आप हमें बताइएगा, तो कोशिश कर सकते हैं आपके लिए कि थोड़ा बहुत, लेकिन थोड़ा बहुत ही, ऐसा नहीं कि मतलब आप कहें कि नहीं सर हम जीरो पर, क्योंकि देखिए हम लोग भी अगर कोर्सेज चलाते हैं, मेहनत करते हैं, तो इसीलिए मेहनत करते हैं कि कल हमारा अच्छा हो और आपका अच्छा हो। और लास्ट बात ये कहूंगा कि इतना पे करने के बाद ये मत कह दीजिएगा कि गुरुजी फ्री नहीं पढ़ाया आपने। ये पे करने के बाद ये मत कभी कहिएगा कि सर आपने फ्री नहीं पढ़ाया है, पैसे लिए हैं, पैसे लेके पढ़ाए हो। ज्ञान की कोई कीमत नहीं होती। और अगर इसका उदाहरण जानना चाहते हैं तो मैं हूं, मुझे मेरे टीचर्स ने पढ़ाया, जिन टीचर्स ने पढ़ाया होगा मुझसे चार्ज लिया होगा, और जब चार्ज लिया होगा मैंने पे किया होगा, और आज अगर उस, उस ज्ञान को मैं यूज करके अपनी रोजी रोटी कमाता हूं, चार लोगों के साथ जुड़ा रहता हूं और चार लोगों की सेवा कर पाता हूं, थोड़ा बहुत जो थोड़ा बहुत अधूरा ज्ञान है, छोटा मोटा आता है, शेयर कर पाता हूं। तो ये कोई छोटी बात नहीं है। क्या उस ज्ञान की कीमत कह सकते हैं हम? आप ये सोचिए कि ये जो टच बोर्ड लगा है, इस टच बोर्ड की कीमत चार लाख रुपए होती है। तो अगर मेरे टीचर ने मुझसे बीस हजार रुपए भी फीस ली होगी तो क्या उस बीस हजार से इस टच बोर्ड की कीमत का कोई कंपैरिजन है? नहीं है। तो ज्ञान की कीमत नहीं होती, ज्ञान हमेशा अमूल्य होता है। उसे विनम्रता से लीजिए और हमेशा विनम्रता से एक्सेप्ट कीजिए। आप मुझसे बड़े होंगे, बहुत समझदार होंगे, इस बात की मैं उम्मीद करता हूं, लेकिन छोटा भाई होकर के आपको गाइड करता हूं, किसी का बड़ा भाई होकर के गाइड करता हूं, किसी का गुरु होकर के, जो लोग गुरु मानते हैं उनका गुरु होकर के गाइड करता हूं। काम है मेरा, ये प्रोफेशन है, लेकिन कोई हृदय दुखाए तो मतलब भीतर से अच्छा नहीं निकलता, लगता है कि शायद मैं थक गया हूं। तो इसीलिए ये जरूरी है। और हम स्टूडेंट्स के लिए कभी ऐसा नहीं करते कि मतलब डेडिकेशन ना हो, हर एक वर्क में डेडिकेशन होता है हमारे। और हाँ, ये बात हमेशा याद रखें कि तीनों एग्जाम आपके लिए जरूरी हैं। ये इवन कि अगर आपको मौका मिले ना तो आप डीएसएसबी भी जरूर दिया करें, जरूर दें डीएसएसबी भी, डीएसएसबी, एनवीएस, केवीएस, क्योंकि देखिए ग्रामर आपको पढ़ना है, हिस्ट्री ऑफ English literature पढ़ना है। और सभी स्टूडेंट से मेरा रिक्वेस्ट है, मन से पढ़ा कीजिए जबरदस्त, क्योंकि इंटरनेट के जमाने में है मेरिट हमेशा आगे जाती है। इंटरनेट के जमाने में है, यूट्यूब पर, यूट्यूब पर गाइज हर घंटे, हर घंटे लिटरेचर की क्लास चलती है आपके इस यूट्यूब पर। बहुत सारे चैनल हैं, बहुत सारे गाइड करने वाले हैं, बहुत सारे लोग आपको ज्ञान दे रहे हैं। तो इसीलिए मेरिट जो है आपको सिर्फ सफलता कहां से मिल पाती है कि आप इस मेरिट में आ पाएं, और इसके लिए आपको वो पढ़ना होगा जो क्राउड से अलग हो, जो क्राउड से अलग हो, जिस, जिसको सब ना पढ़ पाए। एक ऐसा अप्रोच अगर होगा तो सफलता सुनिश्चित होती है आपकी। ठीक है, बाकी जो भी है सब बढ़िया है। Waste Land को हमने पढ़ा और आगे भी पढ़ते रहेंगे गाइज, और आगे की क्लासेस देखते रहेंगे। और मुझे लगा है कि 8 पीएम बेस्ट टाइम है कि मैं आपके साथ यूट्यूब में जुड़ूं गाइज। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी मैं अब चलूंगा, है ना? यस, बहुत ज्यादा मैं बोलता हूं तो मेरा गला भी खराब हो जाता है। हाँ sir, it's really sir, teacher का रेस्पेक्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। टीचर का रेस्पेक्ट अपने पेरेंट्स की तरह होना चाहिए, बिल्कुल। B Ed also we can apply for tgt और बी, नो नो, कंप्लीट होने पर जो भी है गाइस। चलिए गाइस, तो फिर चले ना, अब हम हो गया सारा कुछ काम और हमने डन कर लिया है। Thank you so much guys and stay tuned with me with AKSRajveer and this wonderful platform on YouTube literature lovers. और हाँ, डेली गाइस 7 पीएम एक और क्लास आती है, आपके बहुत ही अच्छे गुरु हैं 7 पीएम पर, और प्रवीण सर हैं, बहुत अच्छा ग्रामर पढ़ाते हैं। और बाय द वे मैंने उन्हें, वो मेरे पर्सनल मतलब बहुत ही क्लोज फ्रेंड है मेरे, और हम यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से ही हैं दोनों लोग, और अच्छा पढ़ाते हैं। तब मुझे लगा कि बिल्कुल हमारे स्टूडेंट्स को एक अच्छे गाइडेंस की ज़रूरत है। जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी लोग तैयारी करते हैं, उनको बेहतर गाइडेंस की ज़रूरत है। 7 पीएम डेली फ्री क्लास उनकी चलती है, जरूर आया करें आप लोग। और हाँ, पढ़ते जरूर रहें। जीएस की क्लास गाइज आपके लिए फ्री है, 5 पीएम आती है डेली, जरूर देखा करें जीएस। और हाँ, मैं जीएस डिटेल में चलवाने वाला हूं। आपके लिए गुड न्यूज ये है, जीएस फॉर फ्री, पूरा डिटेल में मैं, मैंने मतलब प्लान किया है कि आपके लिए, अ, 4 डेज गाइज डिटेल हो और 2 दिन एमसीक्यूज हो, मतलब जो भी जीएस का पार्ट है एब्सोल्युटली फ्री सबके लिए हो जाए, है ना, ताकि स्टूडेंट्स अच्छे से पढ़ तो सके।
बाकी English Literature और ग्रामर थोड़ा बहुत चार्ज है, जो जो चार्ज है अगर आप चाहें tgt, pgt और एलटी तीनों ले सकते हैं। tgt pgt अभी रिकॉर्डेड अवेलेबल है, जल्दी ही tgt और pgt इन दोनों के बैच गाइस हम लाइव लेकर के आने वाले हैं। बस थोड़ा सा इंतजार कर रहे थे वैकेंसी का पता चले फिर, है ना गाइस। चलिए, thank you so much guys and good night and take care. जय हिंद। आप अपना ख्याल रखिएगा और अपनों का ख्याल रखिएगा। कीप ऑन स्माइलिंग, बड़ी वाली स्माइल होना चाहिए, इतनी बड़ी वाली। देखिए मैं वैसे ज्यादा बड़ा पेंटर नहीं हूं, लेकिन इस बार पेंटिंग करके मानूंगा। देखिए इतनी बड़ी स्माइल आपके ऑलवेज फेस पर होनी चाहिए, ये देखिए। और अगर आप इतनी बड़ी स्माइल रख लेते हैं so then you are the best. कितनी बड़ी स्माइल गाइस, इतनी बड़ी स्माइल, यस, ये वाली स्माइल आपके चेहरे पर हमेशा होनी चाहिए। और अगर ये स्माइल है इसका मतलब आप बेस्ट हैं। चलिए, थैंक यू सो मच।